हेलो दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए कुछ दवाएँ लेकर आया हूँ। इंसेक्टिसाइड है, एक दवा उसमें टॉनिक की है जो कि फूल और फलों को रोकता है। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में तीन दवाओं के बारे में जानकारी दूँगा, जो कि इस समय बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखते हैं इन दवाओं को।
दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए कुछ कीटनाशक दवाओं को लेकर आया हूँ, जो कि बहुत ही कीट के लिए इम्पोर्टेंट है, जो कि यह बहुत ही असरदार होता है। एक बार मारने पर पंद्रह दिन तक कंट्रोल रखा जा सकता है। तो यह है मीडिया, जो कि सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड है, इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट एस एल में है। देखिए नीचे एक त्रिभुज बना है, जो कि ये बहुत ही हानिकारक कीटनाशक का प्रतीक देता है, चिन्ह है। और इसका एक टंकी बनाने के लिए 20 से 25 से एम एल का प्रयोग करते हैं। एक बार छिड़कने पर पंद्रह दिन के लिए इसकी
औसत।
इसे कंट्रोल पाया जा सकता है। इसे टमाटर, गवाले जितने भी पौधे पर होते हैं उन पर सभी के लिए असरदार अधिक होता है, जिसे पत्तियाँ खा लेती हैं। जी दोस्तों, और मैं दवाओं को के बारे में बता रहा हूँ, जैसे प्लोनोफिक्स है, ये आप लोगों के लिए फल नियंत्रण के लिए, फूल नियंत्रण के लिए काम करता है, जिसका सूत्र होगा, फार्मूला होगा नेफ्थालिन एस्टिक एसिड है। देखिए दोस्तों, और एक दूसरी दवा है जो कि ये भी कीटनाशक है, इंसेक्टिसाइड है, लेकिन सिस्टमेटिक नहीं है, ये फर्राटा है, जो कि ये भी फ्लाई वाले जो कीट होते हैं उनके लिए बहुत ही असरदार है ये भी। आप इन तीनों दवाओं का उपयोग कर सकते हैं। मीडिया जो कि ये है कीटनाशक के लिए सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड है, बहुत ही असरदार है। और फर्राटा जो है ये भी कीटनाशक है। और प्लोनोफिक्स जो है नेफ्थालिन एस्टिक एसिड, ये आपके लिए फल और फूल को नियंत्रण करता है तथा पौधों की ग्रोथ को भी बढ़ाने में मदद करता है। तो ये थे हमारे तीन दवा जिनके बारे में आप लोगों की जानकारी दे दी। और इस दवा को एक टंकी के लिए 25 एम एल का उपयोग करते हैं। और जो प्लोनोफिक्स है तुम्हारा, ये ठंडियों के मौसम में सोलह परसेंट, सोलह एम एल तक उपयोग करते हैं एक टंकी बनाने के लिए। और गर्मियों के दिनों में इसे हम पाँच एम एल का उपयोग करते हैं एक टंकी बनाने के लिए। अगर अधिक छिड़काव करते हैं तो पौधे दो से तीन दिनों में सूख जाएंगे एक टंकी में। तो इसीलिए जितना इसका मानक हो उतना ही एम एल एक टंकी में बनाकर छिड़काव करें।
और एमएल नापने के लिए इस जैसे ये मैंने लिया है, ऐसे आप भी कोई चीज़ एमएल नापने के लिए ले लें दवा को, जिससे कि अधिक मात्रा में दवा ना हो।
तो ये था हमारा वीडियो दोस्तों। Thanks for watching my video. Like and subscribe करिए ज़्यादा से ज़्यादा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग।